अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं mohdadil और आप लोग देख रहे हैं gulf info tv news channel. दोस्तों, Kuwait में कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं देने वाली कंपनियों पर कार्रवाई होगी। दोस्तों, Kuwait में जो प्राइवेट सेक्टर है वहां पर भारी मात्रा में प्रवासी विदेशी काम करते हैं। Kuwait सरकार ने कहा कि अगर इनकी कंपनी इन्हें समय पर, वक्त पर इनकी सैलरी नहीं देती है तो ऐसी स्थिति में कंपनी पर कार्रवाई होगी। यहाँ तक कि इनके स्पॉन्सर की फाइल को निलंबित कर दिया जाएगा, दूसरे स्पॉन्सर के पास ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। दोस्तों, ये कानून अभी लागू किया गया है। Kuwait प्राइवेट सेक्टर में जितनी भी कंपनियां हैं, सभी कंपनियां अपने वर्कर को टाइम पर सैलरी दे दें, वरना तो ये कानून के तहत बड़ी कार्रवाई होगी, कंपनी को बंद किया जाएगा, स्पॉन्सर की फाइल निलंबित कर दी जाएगी। तो दोस्तों, Kuwait में ऐसे ज़्यादातर प्रवासी हैं जिन्हें समय पर सैलरी नहीं मिलती, वे परेशान रहते हैं स्पॉन्सर से। तो दोस्तों, इस वक्त आप लोग इस कानून का फ़ायदा उठाएं और स्पॉन्सर के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज कर दें ताकि आप लोगों का वेतन टाइम पर मिल सके, और स्पॉन्सर के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज कर दें ताकि आप लोगों को टाइम पर वेतन मिल सके। साथ ही मेरे दोस्तों, Kuwait काहिरा स्ट्रीट में नई सुरंग खोली गई है। आप लोगों को बता दें कि Kuwait सड़क और भूमि परिवहन के लिए आप लोगों को बता दें कि Kuwait में सड़क और भूमि परिवहन के लिए सामान्य प्राधिकरण ने काहिरा स्ट्रीट परियोजना में नई सुरंगों में से एक के उद्घाटन का ऐलान किया है, जो दया, अल दसमा, अल मसूरिया और अल कादिसिया के क्षेत्रों के बीच दूसरी रिंग रोड के नीचे स्थित है। सुरंग में Kuwait सिटी की ओर तीन लेन हैं। अधिकारियों ने बताया कि उसी सुरंग की विपरीत दिशा को जल्द ही खोला जाएगा। काहिरा स्ट्रीट परियोजना में सात किलोमीटर सड़कें विकसित करना शामिल है, जिसमें तीन सुरंगें और ज़मीनी स्तर पर पाँच पुल, इसके अलावा एक फ्लाईओवर ब्रिज, तेईस बस स्टॉप और सात पैदल यात्री पुल शामिल हैं। साथ ही Kuwait ने विदेश में नशीली दवाओं के अपराध में शामिल कुवैतियों के पासपोर्ट रद्द कर दिए हैं। यानी कि जो कुवैती सिटीजन्स Kuwait से बाहर रहते हैं विदेशों में, जिनके नाम नशीली दवाओं के अपराध में शामिल हैं, जो विदेशों में जेलों में बंद हैं, वो उनके पासपोर्ट को रद्द कर दिया गया है। ऐसे काफ़ी सारे कुवैती सिटीजन्स हैं जिनके ऊपर कोई सुनवाई नहीं हुई और उनके पासपोर्ट रद्द कर दिए गए हैं। फ़िलहाल Kuwait सरकार का कोई नोटिस नहीं है, बस यही कहा गया है कि पासपोर्ट निलंबित हैं। तो दोस्तों, ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन ख़बरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।